Hello everyone, welcome to Biologism Academy. उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब ठीक होंगे और अच्छे से पढ़ रहे होंगे। स्टूडेंट्स, आज आपके लिए लेकर के आया हूं मैं वो वीडियो जिसमें सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है बच्चों को, सबसे ज़्यादा कीवर्ड्स की प्रॉब्लम हो जाती है। तो आज से ये प्रॉब्लम आपकी ख़त्म होने वाली है क्योंकि आप लोग पढ़ने वाले हैं Reflex Action, Human Brain और ग्लैंड्स। इनसे जो भी क्वेश्चन आए हैं अलग-अलग ईयर्स में वो आपके पास होंगे आज इस वीडियो में। सारा टॉपिक क्लियर होगा, साथ ही साथ आपको वो सारे सीबीएसई के क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे। ओके, बाद में आपको पता भी चल जाएगा कि इसमें सरप्राइज क्या है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। The control and coordination part 2, पहली स्लाइड, बल्कि पैराग्राफ है अपना ये। What happens in reflex action, क्या होता है Reflex Action में? रिफ्लेक्स का एक्चुअल में मीनिंग क्या होता है? रिफ्लेक्स का मतलब होता है कि सडन, अचानक से होने वाले वो सारे एक्शंस Reflex Action कहलाते हैं, जिसमें आपकी will power जो होती है इन्वॉल्व नहीं होती, यानी हमारा सेंट्रल Nervous System जो होता है वो इन्वॉल्व नहीं होता है। ब्रेन, Human Brain जो होता है उसमें इन्वॉल्व, डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होता है। सिंपल सा इतना सा समझ लेना है कि रिफ्लेक्स एक्शंस कौन से होंगे। रिफ्लेक्स एक्शंस वो होते हैं जिसमें हमारी will power in, इन्वॉल्व नहीं होती है, बल्कि आसानी के साथ में हमारी Spinal Cord इसमें इन्वॉल्व होती है और आसानी से हम ये रिएक्शंस परफॉर्म करते हैं। अच्छा, ये होते कब हैं? ये हमेशा डेंजरस सिचुएशन में होंगे, यानी जब बॉडी को लगेगा कि वो डेंजर सिचुएशन में है तो वो Reflex Action परफॉर्म करेगी। जैसे कि कोई चीज़ चुभ जाए हाथ में तो हम लोग Reflex Action परफॉर्म करेंगे, ठीक है। या हॉट ऑब्जेक्ट्स, जब कोई हमारा हाथ लग जाए या हमारा पैर लग जाए या कुछ भी टच हो जाए बॉडी का, तो तुरंत हमारी बॉडी उसके लिए रिस्पॉन्स करती है। क्लियर? ये कहलाते हैं हमारे reflex action. Reflex action improved by the practice. यहाँ पे देखिए मैंने बताया है कि आप Reflex Action किसके जरिए इंप्रूव कर सकते हैं, तो वो है प्रैक्टिस। अक्सर ये बात सुनी होगी आपने, क्रिकेट में कमेंट्री में बोलते हैं कि विराट कोहली के रिफ्लेक्सेस बहुत बेहतर हैं, जडेजा के रिफ्लेक्सेस बहुत बेहतर हैं। रिफ्लेक्सेस की बात करते हैं ना, क्योंकि वो बहुत तेजी के साथ में रिफ्लेक्स परफॉर्म करते हैं, वहां पे एक्शन परफॉर्म करते हैं, कैच आया तुरंत ले लिया, है ना। तो ये सारे एक्शंस क्या कहलाते हैं हमारे Reflex Action. उनके रिफ्लेक्सेस बहुत बेहतर हैं। आप ये कैसे इंप्रूव कर सकते हैं? तो प्रैक्टिस के जरिए हम आप ये सारे रिफ्लेक्सेस जो भी हम किसी भी पर्टिकुलर गेम में हैं या किसी भी चीज़ में हैं, अपने रिफ्लेक्सेस स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। बेसिकली जब भी आप एक्सरसाइज करते हो तो आपके रिफ्लेक्सेस स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, बॉडी जो है एनर्जेटिक रहती है, एनर्जेटिक रहेगी तो उतना ज़्यादा बेहतर तरीके से आपका Nervous System रिस्पॉन्स करता है। ठीक है। Reflex is a word used commonly when we talk about some sudden, बताया एनसीईआरटी ने देखिए आपको कोई सडन एक्शंस जो होंगे वो आपके रिस्पॉन्स होने समथिंग इन एनवायरनमेंट, जो भी एनवायरनमेंट में घटित हुआ है या एनवायरनमेंट में हुआ है। ओके, बहुत सारे एग्जांपल्स दिए हैं। I pulled my hand back from the flame reflexly, मैं बहुत जल्दी से अपना हाथ वापस ले लूंगा।
Common idea in such all examples is that we do something without thinking. हम बिना थिंकिंग के बिना, ठीक है, ये काम करते हैं about it without feeling in control of our reaction. बिना control मतलब हम ये सोचेंगे नहीं कि हमें हाथ वापस लेना है या नहीं लेना है, हम तुरंत अपना हाथ वापस वहां से हटा लेंगे फ्लेम से। अगर कोई चीज चुभ रही है तो तुरंत हम लोग हटा लेंगे हाथ वहां से, हाथ हो या पैर हो, कोई भी बॉडी का हिस्सा हो जिसमें हमें रिस्पॉन्स करना हो। तो ये वो सारे एक्शंस क्या हुए आपके, Reflex Actions हुए। Clear? Let us consider further this. Take one example, touching of flame is an urgent and dangerous situation है हमारे लिए। In fact, any animal, how would respond to this? One seemingly simple way to think consciously about the pain, the possibility of getting burned, and therefore move our hand. An important question is then, how long will take us to think all this? ठीक है, बात यहाँ पे ये वाली आती है कि अगर मैं फ्लेम से, मेरा हाथ गया फ्लेम के पास में और वो जलने लगा और फिर मैं वहां पे थिंकिंग स्टार्ट कर दूंगा कि हाँ इसके नतीजे क्या होंगे, मेरी स्किन जल जाएगी, मुझे पेन होगा, इतनी देर में ये मुझे सोचना है कि अपना हाथ वापस लेना है, तो जाहिर सी बात हम अपना हाथ पहले वापस ले लेते हैं बाद में, क्योंकि सोचने वाली प्रोसेस करनी ही नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये चीज बताई गई है कि सोचिए जरा इस सिचुएशन को कि अगर आप हाथ का हाथ आपका लगा जा करके हो कहाँ पे, फ्लेम पे, फिर आप ये सोच रहे हैं कि हाँ मैं जल सकता हूँ, जल जाऊंगा, ठीक है, और जलूंगा तो जाहिर सी बात है हमारे दर्द होगा, दर्द होगा। फिर आपने ये सोचा कि हाँ चलिए हाँ मैं जल सकता हूँ, then हमारे ब्रेन ने रिस्पॉन्स किया कि भैया हाथ अपना पीछे वापस ले लीजिए, हमारी मसल से बोला ट्राइसेप्स बाइसेप्स की हाथ पीछे वापस ले लीजिए। तो it will take time, thinking अगर आ गई वहां पे it will take enough time. Okay, an important question then, how will it take to think all of this? कितना वक्त चाहिए आपको ये सब सोचने के लिए? जाहिर सी बात है वो सबके रिफ्लेक्सेस मैंने बताया आपको अलग अलग होते हैं, एथलीट के रिफ्लेक्सेस अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा, पता नहीं कोई का ब्रेन जो होता है बहुत तेजी से रिस्पॉन्स कर जाता है, हम सब में इंडिविजुअल डिफरेंसेस होती है। साइकोलॉजिकली ये बात प्रूव भी है कि हर कोई बेहतर तरीके से एकदम से नहीं सोच सकता, किसी को वक्त चाहिए रहता है। आप सारे कॉन्सेप्ट एक बार में समझ जाते हैं, नहीं समझ पाते ना, ना हम समझ पाते हैं, ना कोई भी यहाँ का दुनिया का आदमी कोई भी हो बेटा, कुछ ही होंगे जो स्पेशल जो एक बार में चीजों को समझ जाते हैं या वो चीजों को पहले से पढ़ के रखते हैं। Clear? The answer depends on how we think, हम कितना सोचते हैं, ठीक है। If we nerve impulse sent to around the way we have talked about earlier, then the thinking is also likely involved in the creation of such impulses. The thinking is a complex activity. यहाँ पे बताया है इन्होंने कि थिंकिंग क्या है आपकी, कॉम्प्लेक्स एक्टिविटी है। अगर आप ये सारी एक्टिविटीज करेंगे तो कितना वक्त चाहिए आपको, बहुत ज्यादा टाइम, लगभग लगभग आप एक सेकंड भी मान लीजिए, एक या डेढ़ सेकंड भी लग गया तब भी हमारा हाथ जल जाएगा ना। दो सेकंड मान लीजिए, चलो किसी की स्लो थी, उसने दो सेकंड में सोच पाया, दो सेकंड भी बहुत ज्यादा बता दिया मैंने, एक सेकंड तक की अगर फ्लेम में हाथ रहा तो हमारा जल जाएगा, है ना।
It is bound to involve the complicated interaction of many nerve impulses from many neurons. सारे न्यूरॉन्स वो सारी इंफॉर्मेशन लेकर के जा रहे हैं कि भैया वहां पे जलन हो रही है, हाथ पीछे लो, हाथ पीछे लेना है हमें। तब इतनी देर में हम सोच रहे हैं कि हम हाथ पीछे लें या अपना हाथ पीछे वापस ना लें, अगर जलेंगे तो ठीक है, कितना जल रहे हैं, इतना सब ये सोचने लग जाएगा ब्रेन। जहां ब्रेन ने सोचना स्टार्ट करा, ठीक है, तो हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है और हम इस डेंजरस सिचुएशन से निकलना हमारे लिए दिक्कत हो जाएगी। क्लियर? तो इसीलिए हमारे पास में रिफ्लेक्स एक्शंस, मैमेलिया की बॉडी में हमेशा रिफ्लेक्स एक्शन है, खाली इंसान में ही नहीं है, जितने मैमल्स हैं, जितने जानवर हैं जो थोड़े बहुत डेवलप्ड हैं, उनके पास में रिफ्लेक्स एक्शन हमेशा होते हैं। They always save us from the dangerous situation. Okay, ये चीज याद रखिएगा आप। तो बहुत सारे न्यूरॉन्स जब वर्कआउट होंगे तो जाहिर सी बात कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। Thinking is a complicated phenomena होता है, याद रखिएगा कि जितना ज्यादा सोचने लग जाएंगे उतना ज्यादा न्यूरॉन्स हमारे इधर से उधर काम करने लग जाएंगे, नर्व इंपल्सेस काम करेंगी, जाएंगी लेकर के मैसेज को कैरी करेंगे, मैसेज को लेकर के जाएंगे ब्रेन से। ओके, तो ये सारी चीज इस पैराग्राफ में बताई गई है आपको। क्लियर हो गया कि क्या क्या बताया गया कि रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है, अगर रिफ्लेक्स एक्शन नहीं होगा तो प्रॉब्लम क्या हो सकती है और रिफ्लेक्स एक्शन को आप इंप्रूव कैसे कर सकते हैं। तो मैंने बताया आपको, प्रैक्टिस से एक्स्ट्रा है आपका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सेकेंड पैराग्राफ क्या कह रहा है, in this case it is no surprise that thinking tissue in our body consist of dense network के बने हुए हैं। तो जाहिर सी बात ये हमारे किसकी बात कर रहे हैं, न्यूरॉन्स की बात कर रहे हैं। पूरा थिंकिंग टिश्यू जो है किस चीज के बने हुए हैं, हमारे ब्रेन में है। जाहिर सी बात है वो हिस्सा क्या कहलाता है आपका, none other than cerebrum. Cerebrum किससे रिलेट होता है, आपकी थिंकिंग से रिलेट होता है, याद आया। It is, it sits forward end of the skull, आगे की तरफ बैठा हुआ होता है। Receive the signal all over the body, चारों तरफ से सिग्नल्स का आना, ब्रेन तक पहुंचना, ब्रेन में सेरिब्रम तक पहुंचना, फिर वहां से वो इन इंटरेक्शन क्रिएट करता है कि हाँ कहां कहां पे हमारी बॉडी में एक्टिविटीज हो रही हैं, कहां पे दर्द हो रहा है, कहां पे नहीं हो रहा है। तो उस टाइम पे उसके पास में बहुत सारे मैसेज पहुंच रहे होते हैं। क्लियर? जितने ज्यादा मैसेज पहुंच रहे हैं उतना ज्यादा उसको सोचना पड़ जाएगा। हो सकता है कि जो सिचुएशन आई है हमारे पास में उतना थोड़ा सा भी टाइम लग गया अगर उसमें, तो हमें दिक्कत हो जाएगी। Obviously in order to receive this signal, thinking part of brain in the skull must be connected to the nerves coming from various part. ये हो गई आपके सेंसरी न्यूरॉन्स हो गए ना, ये कौन से हुए, sensory neurons of the body. Similarly if the part of brain is instruct muscles to move, nerve must carry this signal back to different uh, different parts of the body. If all this is must be done when we touch a hot object, it may take enough time for us to get burn. इतना काफी टाइम मिल जाएगा हमें जलने के लिए, इतनी ज्यादा कॉम्प्लेक्स फिनोमिना अगर हमारी बॉडी के अंदर चलता रहा कि हाँ भैया मैसेज गया, सेंसरी न्यूरॉन्स मैसेज लेकर के गए ब्रेन तक, ब्रेन के बाद सेरिब्रम में गए, उसने उसको चीज को इंफॉर्मेशन को लिया, इंटर प्रोसेस किया, ठीक है, प्रोसेस करने के बाद उसने बताया कि हाँ ये डेंजरस सिचुएशन है और भैया जल्दी मोटर न्यूरॉन्स आप एक्टिवेट होइए और हमारे हाथ को पीछे वापस लीजिए, और न्यूरोट्रांसमीटर के जरिए वो मैसेज आपके बाइसेप्स ट्राइसेप्स में आया और आपने हाथ अपना पीछे लिया। It is Enough time to get burn, खुद ही बोला एनसीईआरटी ने, ठीक है। Thinking is a problem for us, क्या थिंकिंग हमारे लिए प्रॉब्लम है? हाँ, ऐसी जगह पे थिंकिंग हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। इसीलिए इस प्रॉब्लम से बचने के लिए हमारी जो बॉडी होती है या एनिमल्स की जो बॉडी होती है उनके पास में होते हैं reflex action. Clear? Thinking and its relation with brain, ये इस, इस पैराग्राफ में पूरी बात हुई है, मैंने कीवर्ड्स लिख दिए हैं यहाँ पे आपको, ठीक है। यहाँ पे ये सारी चीजें हैं कि क्या क्या है इस पैराग्राफ में, जो मेजर चीजें हैं वो मैंने बता दी कि इसमें थिंकिंग को रिलेट किया गया है आपके ब्रेन से और वो सेरिब्रम है। इतनी सारी चीजें हमारा सेरिब्रम जो हेड है, आगे का हिस्सा है, उन्होंने बोला ना forward end of the skull, वहां पे इंफॉर्मेशन गैदर होगी एंड सो ऑन, फिर जाएगी। तो ये पूरा प्रोसेस उन्होंने बताया कि क्या हमारे लिए प्रॉब्लम है, क्या thinking and its relation with brain इस पैराग्राफ में बताई गई। नहीं, प्रॉब्लम इस सिचुएशन पे हो सकती है जब डेंजर सिचुएशन हमारे लिए होती है। आगे आइए, ये लीजिए, सेक्शन से रिलेटेड वो पूछते हैं कि what happens in the reflex action, क्या होता है Reflex Action में, ठीक है। Reflex action is a sudden involuntary spontaneous response to the stimulus that is usually helpful to protect ourselves. तो ये वाला जो पॉइंट है our self, protect our self, ये हमारे लिए कीवर्ड बनता है बच्चों। एक मिनट हाईलाइटर ले लेता हूं, there you are, ये वाला, तो ये चीज आप लोग याद रखिएगा। और एक ये कीवर्ड बना आपके इस आंसर्स में, ठीक है, ये वाले आंसर में क्या बना, स्टिमुलस और प्रोटेक्ट our self. इतना लिखना हमारे लिए सफिशिएंट होता है, ये वाले टर्म आपके इस आंसर में होने चाहिए। Okay, reflex action is a sudden involuntary actions, बच्चे इतना ही लिख करके चले आते हैं जो कि गलती है। उन्होंने पूरा पूछा है कि what happens in reflex action, क्या होता है Reflex Action में। Reflex action is a sudden involuntary spontaneous response होते हैं हमारे to the stimulus that is usually helpful protect ourself from the any kind of harm. All these actions takes place without thinking. ये सारे के सारे एक्शंस कैसे टेक्स प्लेस होते हैं, बिना सोच के, बिना सोचे समझे होते हैं। Okay, why we need reflex action, दूसरा क्वेश्चन हमारा ये होता है कि what is the importance of reflex action. Importance ऊपर ही पता चल रही है आपको। We need reflex action to protect ourself from the any dangerous situation. हमें इसलिए जरूरत पड़ती है, हमें अपने आप को बचाना होता है, प्रोटेक्ट our self. Okay, हम अपने आप को बचाने का पूरी पूरी कोशिश करते हैं। अगर Reflex Action नहीं होंगे बच्चों तो हमारे लिए दिक्कत क्रिएट हो जाएगी, दिक्कत पैदा होगी। क्लियर? ये चीज हमेशा दिमाग में बैठा करके रखिएगा, ये वाला टर्म आपको लगाना जरूरी है जब भी ये वाला आंसर आप अटेम्प्ट कर रहे हो कि सर ने क्या बताया था कि हाँ प्रोटेक्ट our self और स्टिमुलस के लिए हम रिस्पॉन्स करते हैं।
नेक्स्ट पैराग्राफ आपसे क्या करा है कि how does the design of body solve this problem. इस ब-, इस प्रॉब्लम को बॉडी ने कैसे सॉल्व कर लिया अपना अच्छी तरीके से, हमने क्या कर लिया ऐसा कि थिंकिंग वाली प्रॉब्लम को हटाया तो क्या करा, तो हमने इवॉल्व कर ली एक मैकेनिज्म जो कि है Reflex Action. और एक और चीज आपको बता दें कि किसी भी जानवर ने, यानी किसी भी एनिमल्स ने या एनिमेलिया किंगडम के किसी भी जानवर ने इस वाली प्रोसेस को अपने एवोल्यूशन के टाइम पे नहीं हटाया है। क्लियर, ये याद रखिएगा कि रिफ्ले-, सबने कुछ ना कुछ हटाया, कुछ ना कुछ नया गेन कर लिया। Reflex Action किसी का नहीं हटा, बल्कि वो इंप्रूव होता गया वक्त के साथ में एवोल्यूशन के चलते हुए। क्लियर, क्योंकि ये क्या है, क्योंकि हमें इसकी जरूरत पड़ रही है और बहुत ज्यादा जरूरत पड़ रही है। Okay, if the nerves that detect the heat were be connected to the nerves that move muscles in a simpler way, the process of detecting the signal and input responding to it by an output action might be completed quickly. उन्होंने बोला है कि जो हमारे सेंसरी न्यूरॉन्स हैं वो तुरंत के तुरंत अगर ऐसी जगह से कनेक्ट हो जाएं कि वो एकदम से रिस्पॉन्स करवा दिया जाए तो ये ज्यादा बेहतर रहेगा। इसीलिए हमारे पास में पीछे की तरफ एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन लगा दिया गया, बन गया बल्कि वो अपने आप से। क्लियर, वो कहलाता है आपका Spinal Cord. Such a connection commonly called the reflex arc, यानी जो पाथवे टेक होता है, जो पाथवे टेकन करती हैं हमारी जितनी भी नर्व इंपल्सेस हैं, जो भी पाथवे वो उन्होंने ट्रैक करना या ट्रेस करना स्टार्ट करते हैं, क्लियर, उसको बोलते हैं आप Reflex arc. जैसे कि यहां से ये पेन चुभा मेरे और यहां से इंफॉर्मेशन गई, तुरंत इंफॉर्मेशन गई, तो हमारी रिफ्लेक्स तेजी से रिस्पॉन्स में आए ना, तो क्या यहाँ पे पता चल रहा हमें कि यहाँ पे पेन हो रहा है, कोई चीज चुभ रही है, तो इससे पहले ये तो हमें पता है ना कि हम खुद ही कर रहे हैं, तो ब्रेन यहाँ पे इन्वॉल्व है अच्छी तरीके से। लेकिन सडनली कोई आपके कोई ऐसे कर दे तो हम तो लोग, हम लोग तुरंत क्या करते हैं, एकदम से ऐसे करते हैं ना, देखते हैं उसकी तरफ कि क्या कर रहे हो, कोई पेन हमारा दोस्त हमारा फ्रेंड ऐसे कर देता है ऐसे करके, तो तुरंत भी रिस्पॉन्स। क्लियर। इसी तरीके से क्विकली रिस्पॉन्स जो क्या है ना आपने, ये है आपका Reflex Action. और जो पाथवे टेकन हुआ है, आपने सेंसरी न्यूरॉन्स मैसेज लेकर के गई, कहां ले गई, आपके Spinal Cord तक। Spinal Cord में रिले सेंटर होता है, उन्होंने इस मैसेज को पढ़ा, समझा, इंटरप्रेट किया and then within a second उन्होंने आपके हाथ को वापस ले लिया। माइक्रो सेकेंड का फिनोमिना होता है, आप इसीलिए तुरंत के तुरंत हम लोग बच जाते हैं हमेशा। Okay, the best place of course would be in the point where they first meet each other. ऐसा पॉइंट होना चाहिए जहां से वो चीज control हो जाए। क्लियर, तो ऐसा पॉइंट क्या होता है हमारे लिए, वो है सबसे पहले पढ़ने वाला हिस्सा Spinal Cord. ब्रेन तक नहीं पहुंचना है, Spinal Cord तक जाना है। Reflex arc are formed in the spinal cord, ये लिखा हुआ है एनसीईआरटी ने आपकी, ठीक है।
ये चीज रही spinal cord. Although information input also goes on to the reach to the brain, ऐसा नहीं कि ब्रेन तक नहीं पहुंचती, लेकिन पहले आपको इंफॉर्मेशन के तहत तुरंत के तुरंत आपका पहला सिद्धांत क्या होता है, पहला प्रिंसिपल क्या है कि आपका हाथ वापस आना है, वो Reflex Action हो जाएगा और स्पाइनल कॉर्ड इतना कर देगा। फिर आप सोचेंगे कि अच्छा यार जल गए है ना, जले तो जले गए, तो फिर ये ब्रेन आ गया वहां पे, अच्छा ये हो गया था मेरे साथ में, तो पहले हमें प्रोटेक्ट कर लिया जाएगा, फिर सोचोगे आप कि हाँ अच्छा ये था problem. Okay, Of course, reflex arc have evolved in animals because the thinking process of brain is not fast enough. हमारी सोच है ना, थिंकिंग है, वो इतनी ज्यादा तेज नहीं है, इसीलिए हमारे अंदर इवॉल्व हुआ है। तो क्वेश्चन आपके लिए बनता है ताकि हम क्विक रिस्पॉन्स करें, which part of the nervous system control the reflex arc? कौन सा ऐसा पार्ट है हमारे Nervous System का जो control करता है? एक नंबर का क्वेश्चन है, there we go, spinal cord. ये बात, what is reflex arc, एक और क्वेश्चन बना जाकर के सीबीएसई 2011, 16 और 18, ठीक है, 11, 16 एंड 18 में क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, लगातार पूछते हैं, मोल्ड कर देते हैं, बार बार ऐसे क्वेश्चन आएंगे, तो मैंने कुछ ही चुनिंदा क्वेश्चंस उठाए हैं जो लगातार बेहतरीन तरीके से उन्होंने पूछे हैं। What is reflex arc? The pathway through which the nerve impulse pass during the reflex action. ये लाइन आपको लिख देनी है कि ये पाथवे जो हमारी नर्व इंपल्सेस कैरी करती हैं Reflex Action कहलाता है। ये आ गया। What are the components of reflex arc? Reflex arc के कंपोनेंट क्या होते हैं, बस यहीं पर से कंफ्यूजन क्रिएट होती है। बच्चे क्या लिख देते हैं, स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन, ठीक है, गलत कर देते हैं। कंपोनेंट उसने रिफ्लेक्स आर्क के पूछे हैं, जो पाथवे पर जब बात करी है आपने तो पाथवे बताओ ना उसका कि हाँ आपको स्टिमुलस चाहिए रिफ्लेक्स आर्क बनाने के लिए, आपको रिसेप्टर्स चाहिए हैं, आपको सेंसरी न्यूरॉन्स चाहिए हैं, आपको स्पाइनल कॉर्ड चाहिए है, मोटर न्यूरॉन्स चाहिए है और इफेक्टर ऑर्गन चाहिए है। इतनी आपके कंपोनेंट हैं रिफ्लेक्स आर्क के। ओके, या Reflex Action परफॉर्म होने के लिए क्या क्या चाहिए, तब भी आपका आंसर यही होना चाहिए कि स्टिमुलस, जाहिर सी बात पेन होना चाहिए, फिर रिसेप्टर्स, यहाँ पे डेंड्राइट्स लगे हैं ना हमारे, टिप, डेंड्राइटिक टिप पिछले वाला वीडियो में है अपने ये वाली बात, तो यहां से वो रिसीव करेंगे information, they goes to the sensory neurons and spinal cord, motor neurons आएंगे एंड इफेक्टर ऑर्गन हमारा बाइसेप और ट्राइसेप मसल्स होते हैं। मसल्स है, दूसरा पूछा how do muscles move, ये क्वेश्चन बड़ा ट्रिकी रहता है, एनसीईआरटी में भी दिया गया है, इसको बहुत ध्यान से रखना है आपको, ठीक है। How do muscles move, इतना सफिशिएंट है, बहुत बड़ा पैराग्राफ लिख दिया इन्होंने, लेकिन हम जब चेक करते थे इसको तो बड़ी आसानी से क्या चेक करा जाता है उसमें, देखो कीवर्ड आपके लिए नोट करते चलो, स्पेशल प्रोटीन्स There you are, ये आपके लिए कीवर्ड हो गया, that change their shape and arrangement. हाँ, तुरंत देगा कि muscles have special protein checked their shape and arrangement in the cell response to the electrical impulse. ये रहा नेक्स्ट आपका कीवर्ड इंपल्स, ये लिखना है। This leads to the muscles shortening, ये शॉर्ट कर देगा, तुरंत खींच करके छोटा कर देगा इसको, है ना। ये चीज आपको लिखनी होती है, इतना लंबा चौड़ा सब कुछ बच्चे परेशान रहते हैं, इतना हमारे लिए सफिशिएंट। देखिए मसल्स के पास में स्पेशल प्रोटीन होती है, उन स्पेशल प्रोटीन का भी नाम आप लोग नोट कर लीजिए। क्या होता है आपके लिए, होती है एक्टिन और मायोसिन। आपके सिलेबस का नहीं है, लेकिन दो प्रोटीन अगर कोई पूछता भी है ना आपसे कि चलो बताओ कौन से प्रोटीन है, तो एक्टिन और मायोसिन। ओके, अगले पे आइए, ये रहा आपका Reflex arc. कभी कभी क्या होता है, सबसे पहले क्वेश्चन समझ लो किससे पूछने वाले की, ये बना हुआ रहेगा, ए बी सी डी कर देंगे, पूछेंगे कि क्या है Reflex arc, आप बताओगे। फिर वो सारी चीजें पूछेंगे कि ये क्या है, ये क्या है, सेंसरी न्यूरॉन्स कहाँ पे हैं, मोटर न्यूरॉन्स कहाँ पे, रिले न्यूरॉन्स कौन से हैं, इफेक्टर ऑर्गन को ए बी सी डी ई कुछ भी कर दिया आपसे, पूछ लिया। कभी कभी सिर्फ इतना बना रहता है कंफ्यूज करने के लिए, ये वाला जो हिस्सा है ना, ये इतना, ये इतना बना देते हैं Spinal Cord का हिस्सा, फिर वो कहते हैं कि पहचानो ये क्या है और ये कहाँ टेक पार्ट करता है। क्लियर? बहुत मर्तबा बेटा अलग अलग किस्म के क्वेश्चन आए हैं, उनसे उनको मैंने चेक किया हुआ है, तो परेशान होने वाली बात नहीं है। बहुत सिंपल वे में रहता है control एंड coordination, इतना कठिन बना देते हैं सब लोग उसको कि बच्चा परेशान होने लगता है। खैर, trace the sequence of event through a reflex arc which occur when a bright light is focused on your eyes. ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा लगा था मुझे तो मैंने लिख लिया, क्योंकि ये कॉम्पिटेंसी बेस्ड है, ये थोड़ा सोचने पे मजबूर कर रहा है आपको कि क्या होता है जब आपकी आंखों में कोई रोशनी या लेजर लाइट मारता है, है ना, तो ये पूरा पाथवे बनाना है आपको, ठीक है। ये बताइए, देखो फोटो रिसेप्टर्स हमारी आईज में होते हैं, पता है ये वाली बात हमें, ओके। फिर सेंसरी न्यूरॉन्स उसको मैसेज करी करके जाता है, Spinal Cord तक पहुंचता है, फिर motor neurons muscles in the eye blinking of eye को जो control करते हैं एंड इफेक्टर ऑर्गन तक पहुंचते हैं। तुरंत हमारी ये जो मसल्स होते हैं तुरंत या तो हम ऐसे करेंगे या हमारी आंखें बंद हो जाती हैं, है ना, ऐसे ही होता है ना, कोई एकदम से मार दे तो सबसे पहले तुम लोग ऐसे ही कर लेते हैं, और दूसरा है तो फिर अपनी आंखें बंद कर लेंगे, अगर इंटेंसिटी कम थी तो हम लोग आंखें बंद कर लेंगे कि फ्लैश लाइट कोई जला दे फोन के, अरे बंद करो यार, है ना, ये चीज तो ये अपने आप से हुआ ना, ये that is reflex. Brain अगर सोचता है कि हाँ कहां से लाइट आ रही है, क्यों आ रही है, कितनी इंटेंसिटी है उसकी, क्या हमें डैमेज कर, इतनी देर में आके हो सकता है डैमेज हो भी जाए, ओके। तो इसीलिए हमारे पास Reflex Action है। आगे आपका Human brain, ओके, क्या है इस पैराग्राफ में पूरी बात बताई गई है इसमें Human brain की।
Is reflex action only function of the spinal cord? क्या Reflex Action सिर्फ फंक्शन स्पाइनल कॉर्ड का ही है? ऑब्वियसली not, जाहिर सी बात है। Since we know that we are thinking beings, हम कौन हैं? हम लोग थिंकिंग बीइंग्स हैं। Spinal cord is made up of the nerve, simply supply information to think about. Okay, thinking involve the more complex mechanism, शुरू में मैंने बताया, एंड न्यूरल कनेक्शन बताएगी। These are concentrated in the brain, which is the main coordinating center of the body. पहला टर्म आपको मिला जा करके, brain is the main coordinating center of the body. Okay, the brain and spinal cord constitute the central nervous system and they receive information from all the body parts and integrate it. सारे इंफॉर्मेशन को गैदर करना। अच्छा, जो Reflex Action में बात हुई थी, ऐसा नहीं कि ब्रेन तक नहीं आएगी, ब्रेन तक आएगी, वो जरूर आएगी। Peripheral Nervous System हमारा ब्रेन में, ठीक है, इंफॉर्मेशन जरूर देगा और सेंट्रल Nervous System उसको रिसीव करेगा, फिर सोचेगा भी उसके ऊपर। We also think about our actions, writing, talking, moving a chair, clapping, program examples, voluntary actions है based on deciding to what do next. So brain also send the message to the muscles, and this is the second way in which the nervous system communicates with muscles. The communication between the central nervous system and the other parts of the body is facilitated by the peripheral nervous system. कौन कर रहा है आपका? PNS, consisting of cranial nerves arising from the brain and spinal nerves is, uh, arising from the spinal cord. एक और क्वेश्चन बन गया आपके लिए कि ब्रेन में कौन सी नर्व्स होती हैं, तो आप लोग याद रख लीजिएगा कि क्रेनियल नर्व्स हैं। कौन सी हैं? क्रेनियल और स्पाइनल नर्व्स होती हैं। तो 31 इन पेयर होती हैं और 12 इन पेयर हमारी किसमें होती हैं? ब्रेन में। ओके, तो ये चीज उन्होंने यहाँ पे बताई है कि हाँ, ब्रेन कहां कहां पे मैसेज सेंड कर सकता है, ब्रेन अपने मैसेज को कैरी कर सकता है। ओके, और सबको मैसेज कन्वे कर सकता है, सब कुछ control एंड coordinate करने वाला आपका ब्रेन है। वो कोई भी तरीका अपनाएगा, वो आपको प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेगा, प्रोटेक्ट रखेगा, हर तरीके से हमारा काम कर करके देगा। ओके, ये ब्रेन के बारे में उन्होंने Introduction देने की कोशिश करी कि क्या-क्या कर रहा है वो। क्लियर? अब बात करते हैं एनसीईआरटी के टर्म में जो आपको लिखना होगा ब्रेन से रिलेटेड। ये तो पहला वाला पैराग्राफ जो था उन्होंने इसमें आपको बताया है कि हाँ कहाँ कहाँ पे हम लोग सोच रहे हैं, क्या क्या काम कर रहे हैं, कितने हमारे पास नर्व्स हैं, ब्रेन क्रेनियल नर्व्स हैं, स्पाइनल नर्व्स कहाँ से अराइज होती हैं, सारी चीजें बताई। और ये भी बताया कि बॉडी कम्युनिकेट करती है वाया ब्रेन, ब्रेन नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा। अब आइए जरा क्या पूछा जाएगा और आपको क्या लिखना रहेगा। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हिस्सा ये है आपके लिए। The highest coordinating centre in the body है हमारी, लोकेटेड इनसाइड द स्कल है, protect by the box called the cranium, cranium sorry, है ना। ये वाला जो है ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन जो है कैसे प्रोटेक्ट होते हैं, तो क्रेनियम आपके ब्रेन को करता है और स्पाइनल कॉर्ड को वर्टिब्रल कॉलम करती है, याद रखिएगा। The brain is surrounded by the three membranes called the meninges, इनको बोला जाता है।
The space meninges, इतना कोई डीप जाना नहीं, मैंने लिख दिया यहाँ पे, ठीक है, आपके लिए इतना काफी है। ये वाला वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा हमारे लिए एनसीईआरटी से रिलेट करता है और इसी को ही हमने लिख दिया। Space between the membranes filled with the cerebrospinal fluid, CSF जिसको बोला जाता है, उससे फिल्ड रहता है। और ये चीज आपको या हमको सबको फ्लूइड प्रोटेक्ट्स द ब्रेन। अगर ये हाई लेवल थोड़ा सा जाते हैं तो ये थोड़ा सा हाई लेवल जाने की बात है कि अगर ये थोड़ा सा ऊपर जाते हैं तब ये आप लिखेंगे मैकेनिकल शॉक से बचाता है हमारा जो फ्लूइड फील्ड रहता है इन सभी मेनिंजेस के बीच में, ठीक है। Dura mater, pia mater, arachnoid membrane, dura mater, pia mater और एरिक्नॉइड मेम्ब्रेन, इनके बीच में फील्ड रहेगा हमारा सीएसएफ, जो कि ब्रेन को शॉक, हम कभी गिरे या कोई भी खुदा ना खास्ता कोई गिरा तो एकदम से सर जब दीवार में टकराए या जमीन पर टकराए तो उसको बचाएगा, प्रोटेक्ट कर देगा। शॉक एब्जॉर्बर होती हैं सबके सब। क्लियर? ब्रेन के बारे में अगर पूछेंगे वो इतना पूछेंगे, बाकी क्वेश्चंस आपके लिए तो हैं ही। थ्री रीजन्स है हमारे पास ब्रेन में, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन, पता है ये वाली बात। आगे का हिस्सा, बीच का हिस्सा और नीचे का हिस्सा, हिंड ब्रेन। आगे आइए, ये रहा डायग्राम, ये जो कि बना हुआ है। अच्छी बात यह है कि डायग्राम आपकी बनाने को नहीं बोला सीबीएसई ने टेंथ में, लेकिन फिर भी हम लोग प्रैक्टिस कर लेंगे, बता देंगे आपको कि हाँ इसकी भैया प्रैक्टिस कर लेना, सीबीएसई कभी भी बात से पलट जाएगा अपने, हो सकता है कि draw the label diagram of human brain and label the following part, A B C D कर दिया, आप फंसे बैठे कि सर ने तो बोला था, लेकिन फिर भी प्रैक्टिस करके जाना, प्लान भी अपने पास हमेशा होना चाहिए। ओके, सेरेब्रम, क्रेनम ये रहा, क्रेनियम स्कल जिसको बोलते हैं, मिड ब्रेन आपका ये रहा मौजूद, ये वाला हिस्सा जो बीच का हिस्सा दैट इज मिड ब्रेन. ये रही आपकी हाइपोथैलेमस ग्लैंड, फिर ये रही छोटी सी पिट्यूटरी ग्लैंड जो कि पिट्यूटरी हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी से ही रिलेट रहती, साथ ही रहती। फिर हिंड ब्रेन लास्ट का हिस्सा जो रहता है वो है पॉन्स, मेड्यूला और सेरिबेलम। सेरिब्रम और सेरिबेलम में बड़ा बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, सेरिबेलम नीचे वाला है, ब्रम ऊपर वाला है। ओके, ये आगे का हिस्सा, यही फोर ब्रेन, यही बोला था उन्होंने, इंट्रिकेटली वहां पे टिश्यू इकट्ठा हो जाते हैं और वो कोऑर्डिनेट करवाने की कोशिश करते हैं, वहां पे थिंकिंग स्टार्ट होती है और cerebrum is the main thinking part of the brain, यही था रीजन। अब देखिए fore brain mainly consist of किसका बना हुआ है, आपके सेरिब्रम का बना हुआ है। Cerebrum is the main thinking part, लिख दिया देखिए मैंने, ये आपका कीवर्ड हो गया मेरे बच्चों। Okay, main thinking part, site of learning, note करते चलना, स्क्रीनशॉट लेते हुए चलिएगा। अब जब यहां तक वीडियो देख ही लिया है आपने तो जाहिर सी बात है मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, आधे घंटे तक आपने वीडियो देखा है तो इसकी pdf देखिएगा, हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। क्लियर?
यहां तक ये सरप्राइज रखा था थोड़ा सा मैंने कि हाँ बच्चा देख रहा है, पता चला उसको फायदा नहीं हो रहा, तो हाँ ये pdf आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप ड्राइव से डाउनलोड कर लीजिएगा। Clear? It is also controls the thought, reasoning का हिस्सा है, लर्निंग का हिस्सा है, इंटेलिजेंसी का हिस्सा है, पर्सनालिटी एंड मेमोरी का हिस्सा है। यानी सेरिब्रम लगभग 80% काम करके दे रहा है हमें यार। It is also controls the thought, सोचने की प्रोसेस को, सेंसेशन महसूस करते हैं, तभी बोला गया था ना कि वहां तक जाती है इंफॉर्मेशन, सेंसेशन होता है हमें। एक्शन एंड मूवमेंट, अब जब एक्शन एंड मूवमेंट की बात कर ली गई तो जाहिर सी बात ये वॉलेंट्री एक्शन control कर रहा है हमारे। The information from the sense organs like eye, ear, nose, tongue, skin receive in the cerebrum. कहां से? सेरिब्रम में जाएगी ना, फिर ये इस चीज को प्रोसेस करेगा, इंटरप्रेट करेगा और फिर रिस्पॉन्स करवा देगा आपको। It is also has the motor area इसके पास में होता है, which instructions are sent to the, there we go, ये देखिए आ गया आपका muscles to do the voluntary actions. अगर Fore Brain के बारे में आता है लिखने के लिए आपके, तो ये वाले पॉइंट आपके होने चाहिए। ये सारे एनसीईआरटी के हैं, परेशान मत होइएगा। ओके, ये सारे पॉइंट बेहतर हैं और बिल्कुल सिंपलेस्ट वे में लगे हुए हैं। मिड ब्रेन की बात कर ली जाए, it is lies at the base of cerebrum, ये सेरिब्रम के बेस में रहता है। It is the centre for visual and auditory reflexes का सेंटर होता है, protect us from loud noise से बचाता है बेटा, ये याद रखिएगा, ये चीज बड़ा अच्छी है इसमें, विजुअल और ऑडिटरी रिफ्लेक्सेस, ये एनसीईआरटी में जिक्र है तो आप लोग को पता होना चाहिए क्या चीज होती है। ऑडिटरी रिफ्लेक्सेस प्रोटेक्ट अस, जैसे एकदम से कोई तेज से साउंड बजाते तो हमारे कान अपने आप से पहली चीज तो उसे बचाने की कोशिश करेंगे और हम लोग खुद ये Reflex Action परफॉर्म कर लेते हैं। ओके, तो ये चीज साउंड को घटा देता है और कभी-कभी साउंड को बढ़ा भी देता है जब कोई धीरे बोल रहा होता है। It regulates the movement of eye and the pupil dilation को control करता है। ये हमारे सर को, ऑडिटरी रिफ्लेक्सेस, विजुअल रिफ्लेक्सेस को भी control करता है, यानी हेड पोजीशन को मेंटेन करता है। इस तरीके से किसी ने मुझे आवाज दी कि फैज तुमने उधरी उसी आवाज की तरफ देखा, मिड ब्रेन का हिस्सा है। It controls the sleep and wake cycle in the body, ये हिस्सा ये control करता है, मिड ब्रेन है, क्योंकि ये control कर रहा है तो यहाँ पे मौजूद होती है आपकी पीनियल ग्लैंड। पीनियल ग्लैंड में ये सारी सिस्टम आता है, आगे आएंगी आपकी glands. It's also control the urge for eating and drinking, हमें भूख लगना, ठीक है, पानी पीना, यहां से control होता है हमारे मिड ब्रेन से। ओके, हिंड ब्रेन, ये देखिए डायग्राम अपने पास में, ये रहा पाउंस, ये रहा सेरिबेलम, ये रहा Spinal Cord अपना, और ये रहा छोटा सा यहाँ पे जिसको बोलते हैं ब्रेन स्टेम, है ना, medulla oblongata. It is composed of three parts, cerebellum, pons and medulla. Cerebellum की बात कर ली जाए, सेरिबेलम ही अलग से पूछते हैं, सारे क्वेश्चंस हैं, परेशान होने की जरूरत नहीं। It lies below The cerebrum के नीचे मौजूद होता है। It coordinates the motor function, cerebellum motor function note कर लिया। जो भी हिस्सा मोटर फंक्शन में इन्वॉल्व होगा मेरे बच्चों, वो कहां इन्वॉल्व होगा जाकर के? वॉलेंट्री एक्शंस में। It controls the posture and balance of the body, it controls the voluntary activities like walking in a straight line, riding a bicycle, bike, picking up a pencil, किसी भी चीज को उठा लेना, ठीक है। तो ये सारी चीजें कौन control करके देता है आपको? सेरिबेलम control करता है हमारा। ओके, ज्यादातर क्वेश्चन यहां से उठाते हैं ये activities like walking in a straight line is controlled by cerebellum. आगे आ जाइए, दूसरा पॉन्स क्या कर रहा है? पॉन्स होता है हमारा brain stem. It deals with the sleep, respiration, bladder control, taste, taste, facial sensation. यहां पे फेशियल सेंसेशन होना, ठीक है, ये सारा किसके पास में है? यानी लगभग लगभग आपको दिखाई दे रहा होगा इसके पास में इनवॉलेंट्री एक्शंस हैं। It is also regulate the swallowing of food, secretion of saliva and tears. Okay, ये बात, ये तीनों पॉइंट आपको नोट कर लेने हैं। नोट क्या कर लेने हैं, अब तो pdf से आप लोग नोट कर लीजिएगा और अच्छे से पढ़िएगा। It forms the brain stem, ठीक है, ये ब्रेन स्टेम में मौजूद होता है, ये ब्रेन स्टेम बनाता है हमारा मेड्यूला, और it is lies at the base of the brain and continues to the spinal cord तक पहुंच जाएगा and controls the involuntary actions like the blood pressure, heart beating, respiration, salivation, vomiting. इतना एनसीईआरटी में मौजूद चीजें हैं तो इनको ही याद रखना है। इधर उधर बहुत हाई लेवल पढ़ने की जरूरत नहीं है ब्रेन को। बच्चे बेचारे एबीसी से दूसरी दूसरी किताबों से बहुत हाई लेवल कोई जरूरत नहीं है, आना इसी से है। Okay, spinal cord, spinal cord जब जाहिर सी बात इतना बेहतरीन काम करके दे रही है, मेरे Reflex Action का पूरा डेटा आज आपको क्लियर हो गया होगा इंशाल्लाह। It is a cylindrical structure है, begins continuation with the medulla से, हमें पता है ना, मेड्यूला से शुरू होता है, हमारी बोनी केस में बंद होता है, जिसको बोलते हैं आप वर्टिब्रल कॉलम। ये नोट कर लेना, ये अच्छे से दिमाग में बैठा रहना चाहिए। It is surrounded by the membranes, इसमें भी होती हैं आपकी मेनिंजेस। 31 पेयर्स होते हैं, arises from the spinal cord and it is concerned with the spinal reflections, है ना। It helps in conduction of nerve impulse to and from the brain. Brain से निकलना और ब्रेन तक लाना, इस किसका काम होता है? हमारे स्पाइनल कॉर्ड का काम होता है। इतनी ज्यादा चीजें, ज्यादा एक क्वेश्चन आता है कि ये कैसा स्ट्रक्चर होता है, तो सिलिंड्रिकल है, किसके अंदर बंद होता है, तो वर्टिब्रल कॉलम है। ज्यादातर ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो घबराने की जरूरत नहीं। 31 पेयर्स तो मैंने एक्स्ट्रा नॉलेज दे दी आपको। ये रही स्पाइनल कॉर्ड, देखिए यहां से स्पाइनल कॉर्ड ये है पूरी बनी हुई, ओके, ये red in colour, cervical C one से सी यहां तक ये रहता है, थोरोजोइक जो हमारे सीने तक सोच आती है, फिर लुम्बर नीचे वाली जो रहती है, फिर सबसे नीचे वाली आती है सैक्रल। ये इतने पेयर्स हैं इनके पास में बच्चों, ठीक है।
लीजिए क्वेश्चन आ गया आपके लिए, name the part of the brain which controls voluntary actions, involuntary actions. What is the significance of PNS? Name the component of this nervous system and distinguish between the origin of two. Okay, तो वॉलेंट्री एक्शंस कौन control कर रहा है आपका? तो क्वेश्चंस आपके सामने है, तो सेरिबेलम control करता है भैया हमारा। इनवॉलेंट्री एक्शंस कौन control करके दे रहा है? तो आपको मेड्यूला ऑब्लोंगेटा control करके दे रहा है, पता है वाली बात। दूसरा क्वेश्चन है आपका बी वाला, what is the significance of PNS? The communication between the central nervous system के बीच में and the other parts of the body facilitated by PNS। कौन इंफॉर्मेशन ले जा रहा? शुरू वाले पैरा में ये बात थी ना, उन्होंने पहले बताया है कि सारी इंफॉर्मेशन गैदर होकर के पहुंचेगी spinal cord and spinal cord से brain. Okay, cranial nerves arise from the brain, spinal nerves arise from the spinal cord. देखो मैंने पूछा था, एक क्वेश्चन पूछते हैं वो आपसे, दो कंपोनेंट पूछे हैं आपके, distinguish between the and the origin of the two, दोनों की ओरिजिन बताइए इन सब की। क्रेनियल नर्व्स ये देखिए, ये नोट कर लीजिए और आप ये नोट कर लीजिए। Next question, if the cerebellum is not functioning properly what are the activities of our body affected? Cerebellum काम नहीं करेगा तुम्हारा वॉलेंट्री एक्शन खत्म हो जाएगा बॉडी से। If the cerebellum is not functioning properly, voluntary actions, यही हमारा कीवर्ड होता है बच्चों, ठीक है, ये वाला। Our body will be affected, maintain the posture and balance of the body. दूसरा क्वेश्चन है how do muscles move, वही वाली बात आ गई है, muscles move by change their shape so that they get short and. आप प्रोटीन का भी जिक्र यहाँ पे कर सकते हैं, जरूर करेंगे क्योंकि ये बात आधी लिखी है यहाँ पे, क्योंकि वो बात पहले बता चुके हैं हम आपको, इसलिए आधा आधा है यहाँ पे, बात पूरी रहनी चाहिए। Differentiate between the sensory neurons and motor neurons के बीच में डिफरेंस करिए आप। वो सेंसरी होते हैं जो कैरी करते हैं नर्व इंपल्स को बॉडी से और जो ले जाते हैं ब्रेन तक, और जो ब्रेन से निकल करके आते हैं वो आपके होते हैं motor neurons. From brain to the effector organs, they receptor से ब्रेन तक पहुंचते हैं। दूसरा क्वेश्चन है how is the brain protected in our body, बोला था ये आता है। Brain kept inside the bony box जिसको आप स्कल बोलते हैं, cranium. Inside the box the brain is contain the fluid filled balloon which is provide the further shock absorption. This fluid is known as cerebrospinal fluid. ये नोट कर लीजिएगा। Name the part of the brain precision in voluntary actions and maintain the body posture of the body. यहाँ पे एक क्वेश्चंस एक और बन रहा है, जो बी वाला पार्ट है वो पार्ट है आपका बेटा, पीछे फिर से क्वेश्चन सेम है ना, तो कौन सा क्वेश्चन हुआ, सेरिबेलम, नोट कर लीजिए, जो आपके इनवॉलेंट्री एक्शंस को control कर रहा है।
Okay, draw the and describe the role of various parts of the human brain. Human brain has three major parts. Forebrain contains mainly cerebrum, midbrain and hindbrain. आ गया उन्होंने रोल्स बताए, तीन नंबर में क्वेश्चन था ये। फंक्शंस देखो सेरिब्रम के बता दिए, control the posture, pons regulate the respiration, medulla oblongata, सारे इनवॉलेंट्री एक्शन सोलह और सत्रह में पूछा है। दूसरा question, give the scientific names of the following region in the human brain. Region of region for sight कहाँ पे होता है? Region which controls the salivation. तो जाहिर सी बात है जो सेलिवेशन control कर रहा है वो मेड्यूला है, और साइट यानी जैसे इतने हेयरिंग सब कुछ कहाँ पे control हो रहा था? आपके सेरिब्रम यानी फोर ब्रेन में हो रहा था ना। हेयरिंग हो गया, लिसनिंग हो गया, मेमोरी हो गया, सब कुछ कहाँ था? Cerebrum. Write the role of the motor areas in the brain. Motor areas in the brain control the movement of voluntary muscles. ये बात पता है आपको, इतना तो सीखे गए होगे अब तक तो। List the two body functions will which affect the if the cerebellum is get damage. तो वॉकिंग इन अ स्ट्रेट लाइन, हम सीधा चल नहीं सकते बच्चों। Picking up a things from the ground, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा लगातार, इसलिए मैंने दोबारा इसको डाल दिया इसमें। आ गई आपकी glands. A gland is a structure, एक स्पेशल स्ट्रक्चर्स होते हैं सबके सब, ठीक है। इनका कोई ज्यादा अलग से काम होता है बहुत ज्यादा, क्योंकि हमारे बॉडी में नर्वस सिस्टम भी हमें चाहिए है और केमिकल सिस्टम भी हमें चाहिए है। Okay, nervous system as well as endocrine system. तो ग्लैंड्स ये काम बाखूबी हमें करके देती हैं और हमारी बॉडी को बेहतर बनाने का काम करती हैं हमारी ग्रोथ में, और हम फंक्शन प्रॉपरली कर लें। स्पेशल स्ट्रक्चर है secrete and specific substances in the body. Specific substances वो होते हैं मोस्टली हार्मोन्स और juices. The gland is made up of the group of cells और टिश्यू। दूसरी डेफिनेशन है, there are two types of glands. ये वाली डेफिनेशन बहुत बढ़िया है, एक्सोक्राइन ग्लैंड और एंडोक्राइन ग्लैंड। एक्सोक्राइन कौन सी होती हैं? वो ग्लैंड्स होती हैं जो अपना सेक्रेशन डायरेक्टली किसी टारगेट ऑर्गन में सेक्रेट करती हैं, ना कि किसी ब्लड स्ट्रीम में, ना ही ब्लड स्ट्रीम में। These glands mostly secrete juices. जो जूस सेक्रेट करती हैं, इंटेस्टिनल जूस, सलाइवा हो गया, और आपका आ, क्या बोलते हैं पेनक्रियाटिक जूस, ये दोनों जूसेस हो गए आपके। गैस्ट्रिक जूसेस कंटेन द एंजाइम, इनमें सब में एंजाइम्स होते हैं। ये लाइफ प्रोसेस की बात कर रहा हूं मैं। These gland secrete the product into the target organs, direct target organs में आता है। बाइल सेक्रेट होगा, पेनक्रियाटिक जूस सेक्रेट होगा, किसमें जाएगा भैया? इंटेस्टाइन में जा रहा है, ना कि ब्लड स्ट्रीम में आ रहा है। Salivary gland secrete the saliva into the duct called the salivary salivary duct में आएगा and which are connected to our mouth, है ना। तुरंत सेलिवेशन स्टार्ट हो जाता है जब भी कोई इमली या कोई बेहतरीन पिज्जा वगैरह हम लोग देख लेते हैं एकदम से, या जोमेटो खोल देते हैं तो भी। Endocrine glands, a group of endocrine glands, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछी जाती हैं। एक्सोक्राइन तो इतनी नहीं पूछते हैं, ये बहुत पूछते हैं। ये आपके लिए हमने इंपॉर्टेंट टिप्स बता दिया है, वो आएगा अभी। These glands are ductless and secrete their hormones directly into the blood, और ये एंडोक्राइन हमेशा हार्मोन्स ही सेक्रीट करती हैं।
ठीक है, कौन कौन सी हैं आपके पास में? Pineal, hypothalamus, pituitary, thyroid, parathyroid, thymus, pancreas, adrenal, testis, ovaries, इतनी हो गई अपने पास में। तो एक एक करके सबके बारे में पढ़ते हैं। ये देखिए, पीनियल ग्लैंड बिल्कुल मिड ऑफ द ब्रेन है, पिट्यूटरी है यहाँ पे, हाइपोथैलेमस है, पैराथायराइड यहाँ पे इसके जस्ट पीछे होती है थायराइड के, ठीक है, थायराइड ये रही आपकी, थाइमस ये रही, नीचे चेस्ट के ऊपर, पेनक्रियाज के ऊपर आप पेनक्रिया, पेनक्रियाज रहा, उसके ऊपर एक और चीज लगी हुई है, ये किडनी के पास दे दिया ना, बल्कि ऊपर होता है, स्टमक के नीचे होता है, किडनी के ऊपर एड्रेनल ग्लैंड्स भी मौजूद हैं, टेस्टिस ये रहे आपके, ठीक है, और इधर ओवरीज, एड्रेनल ग्लैंड, बाकी सारी ग्लैंड सेम, खाली एक का डिफरेंस आया है, कौन सा, ओवरीज। ओके, ये डायग्राम बना हुआ आता है और आपको इसको लेबल करके डायग्राम्स बताने पड़ते हैं और सारी चीज बतानी पड़ती है। बनाने के लिए कभी नहीं आएगा, बस उससे पूछते हैं कि एबीसीडी कौन कौन से हैं बताओ जरा, हाइपोथैलेमस बताओ, पेनक्रियाज बताओ, ज्यादातर लीवर पूछते हैं, ठीक है। Hypothalamus is a gland present in the brain, पहला पॉइंट हो गया आपके लिए। Hypothalamus produces the releasing hormone, ये नोट कर लीजिए, एंड इनहिबिटरी हार्मोन्स, ये तो काम, ये, ये सेक्रीशन और उसका फंक्शन यही चेक करा है, हमेशा यही चेक किया है मैंने। सेक्रीशन लोकेशन बहुत कम पूछते हैं, सेक्रीशन पूछेंगे। The function of hypothalamus is to regulate the secretion hormone of pituitary gland. Okay, ये चेक, ये चेक, ये चेक, आगे बढ़ गए, आगे आ जाओ। Pineal gland is located in the fore brain में रहती है हमारी, ये secrete the hormone called the melatonin, क्योंकि मौजूद है डायग्राम में इसलिए इसके बारे में मैंने बताना मुनासिब समझा, सही रहेगा आपके लिए। ओके, पीनियल ग्लैंड क्या सेक्रेट करती है? मेलाटोनिन नाम का एक हार्मोन होता है जो कि मेंटेन करता है हमारे अंदर स्लीप वेक साइकिल, कब सोना कब जागना है, और बॉडी टेम्परेचर को basically. Noted. Pituitary enormous amount में हार्मोन सेक्रेट करती है ये हमेशा, बहुत ही ज्यादा, it is called the master glands of the body. लेकिन वो सब चीजें हैं, लेकिन आपको एनसीईआरटी ने क्या दिया है और आपको सीबीएसई की कॉपी में क्या देना अगर पिट्यूटरी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है। Present in the just below of the brain, the pituitary gland secrete the number of hormones, one of the most important is the growth hormones है अपने पास में। The growth hormones control the growth of the body, हो गया है ना। हार्मोन्स कौन सा सेक्रेट किया, सारे नहीं बताए गए, ग्रोथ हार्मोन बताया गया, और ग्रोथ हार्मोन के बाद में उन्होंने बताया है आपको कंट्रोल क्या कर रहा है, आपको ह्यूमन बॉडी की ग्रोथ को कंट्रोल करके दे रहा है। अगर फिर क्वेश्चन बनता है इससे कि अगर ग्रोथ हार्मोन सेक्रेट नहीं हुआ तो ड्वार्फिज्म हो जाता है, और अगर एक्सेस हुआ तो गिगेंटिज्म हो जाता है, यानी बहुत लंबा हो जाएगा आदमी। Okay, thyroid gland, thyroid is attach to the wind pipe in our body से लगी रहेगी, क्या सेक्रेट करती है? थायरोक्सिन। मेन इंपॉर्टेंट हिस्सा ये होता है कि थायरोक्सिन और क्या कंट्रोल कर रहा है, रेगुलेट द कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट मेटाबॉलिज्म। लोग कहते हैं ना हमें थायराइड हो गया तो हमारा मोटापा बढ़ गया है, तो यही वो प्रॉब्लम होती है कि थायरोक्सिन जब नहीं बढ़ेगा तो फैट मेटाबॉलिज्म रुकेगी, बॉडी में फैट जमा होना स्टार्ट हो जाएगा। आयोडीन इसेंशियल होता है इसके लिए, हमेशा याद रखिए, synthesis of thyroxine. In case of iodine deficient our diet the possibility we might suffer from goitre, घेंगा रोग जिसको बोला जाता है हिंदी में, वो हो जाता है। The symptoms of the disease is a swollen neck.
इंपॉर्टेंट फॉर बोर्ड मैंने नीचे टर्म दिया क्योंकि सबसे ज्यादा पूछी जाने वाली पिट्यूटरी और थायराइड है। पैराथायराइड कम पूछते हैं, लेकिन फिर भी हमारे पास में प्लान भी हमेशा रहना चाहिए। There are four small parathyroid gland which are embedded in the thyroid gland. Parathyroid क्या सिक्रेट कर रही है? पैराथार्मोन, ठीक है। और फंक्शन इसका क्या है? कैल्शियम और फॉस्फेट लेवल को control करके रखना, ये पता होना चाहिए। पैराथार्मोन सिक्रेट करते हैं, कैल्शियम और फॉस्फेट लेवल को control करके रखना। थाइमस पे आ जाइए। Thymus lies in the lower part of the neck and upper part of the chest, बीचों बीच में रहती है और इसका काम जो होता है वो थाइमोसिन्स सिक्रेट करती है, ठीक है। थाइमोसिन्स क्या करती है? हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करती है। अगर आप ये भूले जा रहे हैं थाइमोसिन्स तो आप थाइमस हार्मोन भी लिख सकते हैं, नंबर मिलते हैं। Okay, thymus gland is large in young children but shrink after the puberty. Sexual maturity आने के बाद में पतली छोटी हो जाती है ये, क्योंकि उस टाइम पे हमारी पूरी इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी होती है, हम बालिग हो चुके होते हैं। ओके, पेनक्रियाज, पेनक्रियाज का एक ही रिलेशन बताया इन्होंने, वो है आपका इंसुलिन से। बार बार क्वेश्चन आएगा इस तरीके से कि पेनक्रियाज क्या सिक्रेट करता है, तो इंसुलिन सिक्रेट करता है जो कि ब्लड शुगर लेवल को control करके रखता है। डिफिशियंसी अगर हो रही है हमें इंसुलिन की तो डायबिटीज मेलिटस नाम की बीमारी हो जाती है। एड्रिनल ग्लैंड्स क्या सिक्रेट करती है, तो दो हार्मोन सिक्रेट कर, दो, दो ग्लैंड्स हैं, एड्रिनल हैं, तो उसका नाम क्या है, एड्रेनलिन नाम का हार्मोन सेक्रेट करके देती है। और उसका फंक्शन देख लीजिए, हार्ट रेट को control करता है, ब्रीथिंग रेट को, ब्लड प्रेशर को, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को control करके देता है एड्रिनल, ठीक है। फ्लाइट, फ्राइट और फाइट हार्मोन इसको बोला जाता है, और ये इमरजेंसी हार्मोन्स भी इसको बोलते हैं, है ना, एड्रिनल ग्लैंड्स को इमरजेंसी हार्मोन। हमेशा थोड़े अमाउंट में सिक्रेट रहता है, उत्साह जोश इसी के जरिए हमें आता है। Testis, testis are the glands हमारे मेल्स में प्रेजेंट होती हैं। मेक the sex hormones जिनको बोला था testosterone, testosterone regulate the secondary sexual character in males. बस यही चेक किया है मैंने कि they are, they secrete the testosterone, yes okay, they secondary sexual character in males, और एक नंबर उठा करके सट से दे दिया। यही होती marking scheme. Testis also make the male gametes of sperm. Ovaries का भी यही काम है, ovaries of the female sex hormones, ठीक है, बनाने का काम करती हैं, जो आपका है ईस्ट्रोजन, रेड करना मैं भूल गया, and progesterone. Function of oestrogen control करता है secondary sexual character in female, ठीक है, फेमिनाइन वॉइस है, सॉफ्ट स्किन है, मेमोरी ग्लैंड्स यानी ब्रेस्ट का डेवलप हो जाना है। प्रोजेस्टेरॉन जो होता है वो मेंटेन करता है pregnancy in female. Clear. Feedback mechanism ये अक्सर पूछ दी जाती है, इंपॉर्टेंट हिस्सा है। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जो हार्मोन्स का सिक्रेशन हो रहा है बच्चों, वो हमारे अंदर बॉडी के बहुत ही प्रिसाइज क्वांटिटी में होना चाहिए, ना ज्यादा ना कम। अगर कम है तो डिफिशियंसी हो जाएगी, अगर ज्यादा हो गया है तो ये फिर चला जाएगा हाइपर में, ठीक है।
The timing and the amount of hormone released by various gland controlled by the feedback mechanism which built in our body. ये हमारे अंदर रहता है, ये पॉइंट लिखना है। It is important hormone secreted in a precise quantity, we need a mechanism through which. कौन सी मैकेनिज्म है हमारे पास में? Feedback mechanism. अगर शुगर लेवल हमारे अंदर बढ़ता है, राइज होता है जब हम मीठा खाते हैं, तो तुरंत हमारा पेनक्रियाज को मैसेज जाएगा पिट्यूटरी से कि भैया इंसुलिन सेक्रेट करो, ब्लड का लेवल, ब्लड में शुगर लेवल बढ़ गया है, तो तुरंत इंसुलिन रिलीज होगा और ब्लड शुगर डाउन हो जाएगा, सिक्रेशन is reduce. लेकिन इसको दोबारा से रोकना भी तो है कि हाँ सिक्रेट कर दिया, अब दोबारा से फिर मैकेनिज्म चलेगी कि भैया अब इंसुलिन बनाना बंद कर दो। तो ये पूरी प्रोसेस जो होती है वेरी वेल कोऑर्डिनेटेड मैनर में काम करती रहती है हमारी, जिसको बोलते हैं feedback mechanism. Okay, what are hormones? Hormones are the chemical substances secreted in a trace amount by the specialized tissue called endocrine glands. ये आपका कीवर्ड हो गया एंडोक्राइन ग्लैंड्स, ये वाला। Okay, why endocrine glands release their secretion into the blood directly? वो क्यों उसमें करते हैं? Because endocrine glands are ductless होती हैं। देखिए question, at the time of puberty both boys and girls show the lots of changes in appearance. Name the hormone responsible for these changes. Testosterone in males में आ गया देखिए, और एस्ट्रोजन इन फीमेल 2017। In which system facilitate the communication between the central nervous system and other parts of the body? तो वो है आपका endocrine system. Which mechan-, mechanism control timing and amount of the hormone? ये देखिए अभी पढ़ा था आपने, feedback mechanism 2013। What are the heterocrine, heterocrine और मिक्स्ड ग्लैंड किनको बोला जाता है, ये कौन सी होती है? अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। The glands which are act as a both exocrine as well as endocrine, इनको बोलते हैं आप हेट्रोग्लैंड्स या फिर हेट्रोक्राइन ग्लैंड्स या मिक्स्ड ग्लैंड बोलते हैं, ठीक है। पेनक्रियाज है, टेस्टिस है और ओवरीज है। पेनक्रियाज जब इंसुलिन सिक्रेट करेगा तो एंडोक्राइन है, पेनक्रियाज जब पेनक्रियाटिक जूस सिक्रेट कर देगा तो एक्सोक्राइन है, टेस्टिस जब टेस्टोस्टेरोन सिक्रेट कर रही होंगी तब वो आपकी एंडोक्राइन है, लेकिन टेस्टिस जब स्पर्म सिक्रेट कर रही होंगी वो एक्सोक्राइन है, ओवरीज जब एस्ट्रोजन सिक्रेट कर रही होंगी तब आपकी एंडोक्राइन है, और जब ओवम सिक्रेट कर रही होंगी उस वक्त वो एक्सोक्राइन है। Okay, name the hormone secreted by the following glands, thyroid, pituitary और पेनक्रियाज। आपको पता है इसका आंसर थायराइड, थायरॉक्सिन कर रहा है, बहुत शॉर्ट में लिख दिया मैंने ताकि आपको पता चल जाए कि हाँ ये क्वेश्चन आता है। सेक्रेट the, और ये चेक भी इतना ही होना है, रेगुलेट द मेटाबॉलिज्म है हमारा, सेक्रेट द ग्रोथ हार्मोन जो कि control करता है बॉडी की ग्रोथ को, इंसुलिन सेक्रेट कर, सेक्रेट कर रहा है, insulin lower the blood sugar level. All India 2018-2017 लगातार पूछा है। An old man it advised by his doctor to take the less sugar in his diet, उसको जाहिर सी बात लेस शुगर की बात आ गई, तुरंत इंसुलिन की बात हो गई। Mention the hormone due to the imbalance of he is suffering from.
Why which endocrine gland secrete this hormone? तो जाहिर सी बात है आंसर आपका बना जा करके है the main suffering, the man is suffering from the disease diabetes, ये क्वेश्चन आपका ये चेक हुआ। इंसुलिन इज हार्मोन्स, ये चेक हो गया। पेनक्रियाज ये चेक हुआ, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन बनता है, name the endocrine gland which secrete the growth hormone, आपको पता है इसका answer. What will be the effect on a person if there is deficiency हो जाए, इफ देयर इज डिफिशियंसी और द एक्सेस, अगर एक्सेस हो रही है growth hormones cause the gigantism, ठीक है। अगर डिफिशियंसी हो रही है तो ड्वार्फिज्म, शुरू में ही बता दिया था। Answer the following, name the endocrine glands associated with the brain, तो पिट्यूटरी, ठीक है। Which gland secrete the digestive enzymes as well as hormones, ये देखो क्वेश्चन आया, बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे नोट करके रखना और रट लेना। Name the endocrine gland which associated with kidney, name the endocrine gland which present in males but not in females, which hormones is responsible for changes in the female, iodine is necessary for the synthesis of which hormones, पता है ना। पहले वाले का आंसर हुआ पिट्यूटरी, फिर दूसरे वाले का हुआ ग्लैंड्स पेनक्रियाज और डाइजेस्टिव दोनों सेक्रेट करता है। एड्रीनल होता है दूसरा, adrenal, endocrine associated with kidney adrenal, testis करता है मेल में, एस्ट्रोजन होता है फीमेल में, थायरॉक्सिन वाला लास्ट वाला आयोडीन वाला है। Two glands A and B occurs in pair में है एंडोक्राइन, उन्होंने पूछा है, पूरा कहानी लिखी है। A gland make the secrete hormone C, where the make B secrete hormone B. In addition to hormones A makes uh, F and B makes gamete. तो जाहिर सी बात, what are glands A and B? A और A हो गया आपका glands, ठीक है, ओवरीज, और दूसरा हो गया testis. Name the hormone C and E, hormone हो गया आपका एस्ट्रोजन, दूसरा हो गया टेस्टोस्टेरोन। अच्छा क्वेश्चन है ये भी। द गैमेट एफ जो हो गया वो ओवा हो गया, जी जो हो गया वो आपका स्पर्म हो गया। ओके, ओफो, थैंक्स फॉर वाचिंग। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लास्ट के जो क्वेश्चंस हैं बच्चों, इनको सबको नोट कर लीजिएगा, pdf तो आपके पास में है ही, फिर से मैं बता दूं, क्लियर। तो ये सारी चीजें आप अपने पास में रखिएगा अच्छी तरीके से और उसको रिवाइज करते रहिएगा। ओके, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़िए। Bye bye.